विज्यादस्मी के मौके पर राश्ट्री स्वयन सेवक संग ने महाराश्ट्री के नागपूर में अपना वार्शिक विज्यादस्मी उत्सो आयोजित किया इस कारिकर में RSS प्रमुक मोहन भागवत ने मड़िपूर मुद्दे को लेकर अपनी बात रखी उन्होंने कहा कि मड़िपूर की इस्थिती अभी सांथ हो रही है लेकिन आपस में जगड़ा कैसे हुआ इतने सालों से मैतई और कुप की साथ रहते थे अचानक अलगाव की बात कैसे हुई इसके पीछे किसे फायदा है जब हम इसे देखते हैं तो ध्यान में आता है कि यह हो नहीं रहा बलकी कराया जा रहा है कि ऐसा कुछ है अभी मड़िपूर की परिस्थिती को लेकिए अभी शांत हो रही है लेकिन यह आपस में जगड़ा कैसे हुआ बहुत वर्षों से वहां मणिपूरी महितेई और मणिपूरी कुकी वह साथ में रहते अग्चानक कैसे जगड़ा हुआ सीमाल अक्षेत्र है वो भारत का वहाँ पर ऐसा होना वहाँ पर अलगाओं की बाते खड़ी होना वहाँ पर ऐसे आपस में जगड़े होना इससे किसका फाइदा है बाहर के शक्तिवों का भी फाइदा है बाहर लोग थे क्या करने वाले मजबूत सरकार है और तत्पर भी है सो हम ग्रोह मंत्री वहाँ जाकर बैठें तीन दिन और मिनिस्टर जाकर वहाँ 15-15 दिन रहे सारा प्रयास किया वहाँ की सरकार चाहती नहीं देश की सरवार प्रतिबद्द है ऐसे होकर भी चलता रहा क्योंकि शानती का प्रयास होता है और सफल हो रहा ऐसा देखते देखते ही कोई हाथसा करवा दो तो फिर से दूरी बढ़ती है फिर से द्वेश बढ़ता है यह करने वालों के पीछे कौन थे यह उसा भढ़ताने वाले लोग कौन थे यह हम देखते तो ध्यान में आता है कि इसमें यह हो नहीं रहा है, यह कराया जा रहा है, और इसलिए बहुत काम करना पड़ेगा, बहु आयामात्मक काम करना पड़ेगा, वहां लोगों के मन तूट गए, केवल शांती का प्रष्ण नहीं, अब समाज को जोडने का भी प्रष्ण है, संग के स्वाहिम सिवक, पहले से अंततक वही करते रहे, आज भी कर रहे, सब की सेवा कर रहे, समध्रुष्टी से सब को देख रहे, सब के पास जा रहे, सब से बा इसके लिए उस परिस्थिती में भी अपनी जान हथेली पर रखतर काम कर रहे है, स्वाहिम को उस उकसावे में, उस भड़काने वाली परिस्थिती में, दिमाग पर बरप रखतर उन्होंने काम किया है, हमको उन स्वाहिम से वपकों पर गर्व है, जैसा काम उन्होंने मनि पूर में किया। इतना बड़ा काम उन्होंने किया है। उनके कारियों पर और उन स्वेंचयों को पर दोनों पर उनको गर्व है। लेकिन वहां सबको काम करना पड़ेगा। सरकार की इच्छाशक्ति तो है ही। उसके साथ साथ प्रशासन की कुरती जैसा मैंने कहा उसको लाना पड़ेगा। सक्रियता कुशलता दिखानी पड़ेगी।